दोस्तों, अगर आप भी इस समय एक नई लेटेस्ट स्मार्ट टीवी बाय करने की प्लानिंग कर रहे हो तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है। आज के इस वीडियो में यहाँ पर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ टॉप अपकमिंग स्मार्ट टीवीज की लिस्ट, जो कि आपको दिसंबर और जनवरी के मंथ में इंडियन मार्केट में देखने मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को यहाँ पर हम शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आगे जाकर ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करके जरूर बताना, इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है। इसी के साथ दोस्तों, इस चैनल पर आपको आगे बहुत सारे स्मार्ट टीवीज के अनबॉक्सिंग और डिटेल रिव्यू वीडियोस मिलने वाले हैं, तो मेक श्योर आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। अब दोस्तों फाइनली वीडियो को यहां पर हम शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले यहां पर हम बात करते हैं हमारे फर्स्ट अपकमिंग स्मार्ट टीवी की, जिसका आप लोग बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, और ये स्मार्ट टीवीज हैं Mi TV 5 and 5 Pro। जी हाँ दोस्तों, जो टीवीज हैं ये 2019 में चाइनीज मार्केट में लॉन्च किए गए थे, काफी अच्छी प्राइस और काफी अच्छे स्पेसिफिकेशन के साथ। बट दोस्तों ये टीवीज इंडियन मार्केट में लॉन्च नहीं हो रहे थे, लेकिन दोस्तों अब यहां पर मी इंडिया के ट्विटर हैंडल पर एक टीजर डाला गया है, जिसमें हमें एक इक्लिप्स दिखाई दे रहा है और यहां पर लिखा गया है क्वांटम लीप्स अहेड। अब इस पूरे टीजर का कंक्लूजन ये निकल कर आता है कि एमआई जल्द ही इंडियन मार्केट में एक क्यूलेड पैनल वाली टीवी को लॉन्च करने वाला है। और अगर हम मार्केट और लीक्स की माने तो उनके हिसाब से इंडियन मार्केट में अभी Mi TV 5 and 5 Pro launch होने वाले हैं। तो फाइनली दोस्तों, आप सभी का इंतजार यहां पर खत्म हो चुका है और ये आपको टीवी जो है, हालांकि launch date सामने निकल कर नहीं आई है और ना ही यहां पर मेंशन किया है कि ये 5 सीरीज होने वाली है, लेकिन जैसा आप सभी को पता है हर साल एमआई की तरफ से एक नई सीरीज लॉन्च की जाती आती है। लास्ट टाइम उन्होंने Mi TV 4X series को लॉन्च किया था और अब ये समय है Mi TV 5 series को लाने का। वेल दोस्तों, बात करें मेरे ओपिनियन की तो मेरे हिसाब से एमआई की टीवीज काफी अच्छी होती हैं, सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर भी काफी अच्छा होता है, लेकिन जो कमी मुझे हर एक एमआई टीवी में देखने मिलती है वो है इनकी पिक्चर क्वालिटी। ये सभी चीज़ों पर फोकस करते हैं, लेकिन इनकी टीवीज की पिक्चर क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं होती है। तो यहाँ पर हम उम्मीद करते हैं कि इस बार ये जो नई टीवीज आ रही है इनमें आपको ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट काफी अच्छा मिले, ताकि बाकी सारे फीचर्स के साथ जो टीवी की प्राइमरी रिक्वायरमेंट है वो भी आपको बेटर मिले। बाय the way दोस्तों, आपका क्या ओपिनियन है मी टीवी को लेकर और आप क्या अब इंटरेस्टेड हो इस न्यूज को देखने के बाद एमआई टीवी में, ये भी मुझे कॉमेंट में लिखकर जरूर बताना। अब दोस्तों चलिए यहाँ पर हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट अपकमिंग टीवी की तरफ, जो कि आने वाला है इन्फिनिक्स की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में इन्फिनिक्स का नया स्मार्टफोन लॉन्च हुआ है जो कि है इन्फिनिक्स 08i, और इसके लॉन्च के दौरान इन्फिनिक्स इंडिया के सीईओ ने हिंट दिया है कि दिसंबर के अंत में आपको Infinix branded smart TVs Indian market में देखने मिलने वाले हैं। और अगर हम लीक्स की बात करें तो इनके हिसाब से आपको दो टीवीज मिलने वाले हैं, 32 इंच और 43 इंच स्क्रीन साइज के साथ में, और ये टीवीज Android Tvs होने वाले हैं। इसी के साथ दोस्तों इन्फिनिक्स साउंड बार्स को भी लॉन्च करने वाला है। वेल दोस्तों, इन्फिनिक्स एक अच्छा ब्रांड है जो कि अभी काफी ज्यादा ग्रो कर रहा है और काफी तेजी से ग्रो कर रहा है।
अगर इनकी टीवीज अच्छी पिक्चर क्वालिटी और अच्छे स्पेक्स और अच्छी प्राइस टैग के साथ आते हैं और इनमें कुछ यूनिक होता है तो डेफिनेटली मैं इन टीवीज को बाय करके आपके लिए डिटेल रिव्यू वीडियो जरूर लेकर आऊंगा। बाय the way, आपका क्या ओपिनियन है इस टॉपिक पर, इस टीवी को लेकर, ये मुझे कमेंट में जरूर बताना। इसी के साथ अगर आप आगे आने वाली वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाना चाहते हो और अनबॉक्सिंग और रिव्यू वीडियोस देखना चाहते हो तो मेक श्योर आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। तो अब चलिए दोस्तों, यहां पर हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट अपकमिंग स्मार्ट टीवी की, जो कि आपको देखने मिलने वाली है ओप्पो की तरफ से। दोस्तों जैसा आप सभी को पता है, हाल ही में ओप्पो ने अपने चाइनीज मार्केट में एक फ्लैगशिप लेवल की टीवी को लॉन्च किया है, जिसमें आपको एट जीबी तक की रैम मिलती है। अब टीवी में एट जीबी रैम का क्या यूज, तो भाई ये तो ओप्पो वालों को ही पता होगा। वेल, बात करते हैं यहाँ पर हम इंडिया की, तो इंडियन मार्केट में यहाँ पर स्ट्रॉन्ग लीक्स आ रहे हैं कि ओप्पो जल्द ही अपनी नई टीवीज को लॉन्च कर सकता है। और जहां तक दोस्तों मेरा मानना है, यहां पर आपको फ्लैगशिप वाली टीवी नहीं मिलेगी, यहां पर आपको ओप्पो के बजट रेंज वाले टीवीज देखने मिलेंगे। वेल दोस्तों, यहां पर इनके रिगार्डिंग भी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है कि क्या होंगे स्पेक्स, क्या होगी स्क्रीन साइज, अभी तक तो ये सारी न्यूज नहीं आई है, लेकिन जैसे ही कोई अपडेट आएगा मैं आपको वीडियो बनाकर अपडेट कर दूंगा। तो यहां पर आप ये मान के चलिए कि 2020 के फर्स्ट क्वार्टर में आपको इंडियन मार्केट में ओप्पो की तरफ से भी टीवीज देखने मिल सकते हैं। अब दोस्तों बढ़ते हैं यहां पर हमारे नेक्स्ट अपकमिंग टीवी की तरफ, जो कि आने वाला है हाईसेंस की तरफ से। दोस्तों हाईसेंस ने अभी हाल ही में ही इंडियन मार्केट में कदम रखा है अपने हाईसेंस टीवी के साथ में, और अब यहां पर हाईसेंस अपनी और एक सीरीज को लॉन्च करने वाला है, जो कि है Hisense Tornado Series, जो कि मेरे हिसाब से आने वाले कुछ ही दिनों में जस्ट लॉन्च होने वाले हैं। यहां पर ये टीवीज दो स्क्रीन साइज में आने वाले हैं, 55 इंच और 65 इंच के साथ में। और अगर हम बात करें इन टीवीज के स्पेसिफिकेशंस की, तो इन टीवीज में आपको JBL powered sound bar मिलने वाला है विद डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट, और इन साउंड बार में जो आपको स्पीकर मिलते हैं उनकी टोटल आउटपुट 102 what की है। जी हाँ दोस्तों, यहां पर आपको एक प्रॉपर साउंड बार अटैच करके दिया जा रहा है इस टीवी में। इसी के साथ इस टीवी की पिक्चर क्वालिटी को भी एनहांस किया गया है। और हाँ दोस्तों, यहां पर एक इंपॉर्टेंट अपडेट भी है, जब ये टीवी लॉन्च होगी इंडियन मार्केट में, उसी दिन आपको इस टीवी की अनबॉक्सिंग और रिव्यू वीडियो इस चैनल पर मिलने वाली है, तो मेक श्योर आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसलिए दोस्तों मैं आपको बार-बार बोल रहा हूं बिकॉज चैनल पर और बहुत सारे टीवीज की अनबॉक्सिंग वीडियो आने वाली है, तो अगर आप कोई भी वीडियो मिस नहीं करना चाहते हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वेल, बात करें इस टीवी की, तो इस टीवी की क्वालिटी वगैरह कैसी है, जब हम वीडियो बनाकर टेस्ट करेंगे तो आपको पता चल ही जाएगा। तो दोस्तों ये थे कुछ अपकमिंग टीवीज जो कि ऑलमोस्ट कंफर्म हो चुके हैं और ये आपको आने वाले एक से दो महीने में इंडियन मार्केट में देखने मिलने वाले हैं। अब दोस्तों बात करते हैं यहां पर हम कुछ और टीवीज की जिनको आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, लेकिन इनके तरफ से कोई लीक्स और अपडेट्स नहीं आए हैं। यहां पर दोस्तों इस केस में सबसे पहला नाम व्यू का निकल कर आता है और जहां तक दोस्तों मेरा मानना है कि 2021 के फर्स्ट क्वार्टर में इंडियन मार्केट में आपको व्यू की एक नई 4K smart TV series देखने मिल सकती है। और जैसे आप सभी को पता है 2020 इनके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा है। इनके टीवीज काफी लंबे समय तक आउट ऑफ स्टॉक चल रहे थे, जिसको लेकर जो बायर्स है वो काफी ज्यादा नाराज है। तो जहां तक मुझे लग रहा है कि नए साल में व्यू अपने नए टीवी के साथ में एक नई शुरुआत करने वाला है। इसी के साथ दोस्तों बाकी जितने भी ब्रांड्स हैं वो भी नए साल में अपने नए टीवीज लेकर आने वाले हैं और जैसे जैसे अपडेट्स मिलते जाएंगे उनके बारे में मैं भी आपको वीडियो के थ्रू अपडेट करता रहूंगा। तो यहां पर दोस्तों ये थे सारे अपकमिंग टीवीज जो कि आपको आने वाले कुछ ही महीनों में इंडियन मार्केट में देखने मिलने वाले हैं। अब यहां पर आप सभी का सवाल आएगा कि क्या हमें अभी टीवी बाय करना चाहिए या फिर हमें थोड़ा वेट करना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, अगर आप थोड़ा सा वेट कर सकते हो तो डेफिनेटली मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि थोड़ा सा वेट कर लीजिए, बिकॉज थोड़ा वेट करने के बाद आपको थोड़े बेटर ऑप्शन मिलेंगे, थोड़े लेटेस्ट ऑप्शन मिलेंगे और ऑब्वियसली वहां पर जो आपको क्वालिटी मिलेगी वो प्रीवियस वर्जन से बेटर ही मिलेगी। तो यस, जो लोग पूछ रहे थे कि वेट करना है या फिर नहीं करना है, तो कर लीजिए, आपको थोड़े बेटर ऑप्शन मिलने के चांसेस यहां पर ज्यादा है। इसी के साथ अगर आप अर्जेंटली कोई टीवी लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करना, मैंने आपको कुछ बेस्ट डील्स दी हैं जो कि अभी आपको स्मार्ट टीवीज पर मिल रही है। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। और हाँ दोस्तों, अगर आपको फ्यूचर में आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन चाहिए तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।